हेलो गाइस, तो आज का जो हमारा क्वेश्चन है इसमें हमें दे रखा है the time taken by a monochromatic light to travel a certain distance in a air in nine into ten to the power minus six second. ठीक है guys, the time taken by the light to travel the same distance in a water of refractive index is. हमें गाइस दे रखे है कि एक monochromatic लाइट है जो nine into ten raise to the power six second लेती है लाइट को ट्रैवल करने में कुछ डिस्टेंस, ठीक है, एयर में गाइस। और हमसे पूछा गया अब यही लाइट अगर उतना ही डिस्टेंस वाटर में ट्रैवल करती है जिसका refractive index four by three है तो ये कितना टाइम लेगी। ठीक है गाइस, तो गाइस हम पहले जानते हैं कि हम वेलोसिटी से refractive index कैसे निकाल सकते हैं। तो गाइस उसका फॉर्मूला होता है nu is equal to C upon में वी। ठीक है गाइस, ये फॉर्मूला होता है। और सी गाइस यहाँ क्या होता है, velocity of the light in a vacuum और एयर, और वी होता है guys velocity of a light in a medium. ठीक है तो गाइस यहाँ से मैं ये लिख सकता हूँ एक्स अपॉन में टी, क्योंकि गाइस हम जानते हैं वेलोसिटी होती है वो is equal to distance upon में टाइम होता है। ठीक है तो गाइस ये हो गया डिस्टेंस एयर में और ये हो गया टाइम एयर में। ठीक है, into distance in a water और time taken by a monochromatic light in a water. ठीक है गाइस, तो गाइस ये दोनों सेम है, यहाँ से ये दोनों कट जाएंगे। ठीक है गाइस, तो गाइस ये हो जाएगा हमारा, ये वाला टाइम है गाइस हमारा एयर में और ये है गाइस हमारा वाटर में। ठीक है guys, nu is equal to, तो गाइस ये टी हो गया nine into ten raise to the power minus six, और गाइस हमें refractive index कितना दे रखा फोर बाई थ्री। तो गाइस यहाँ मैंने लिख दिया four by three is equal to T upon में nine into ten raise to the power minus six, three से थ्री कट गया गाइस, तो यहाँ टी आया गाइस मेरा ट्वेल्व माइक्रो सेकेंड। ठीक है, ये गाइस इस क्वेश्चन का आंसर। Thank you guys.